Good morning students. <clears throat> Exercise 6.2 का क्वेश्चन नंबर 6 डिस्कस कर रहे हैं अपन। क्वेश्चन नंबर 6 क्या है देखिए, as per is given in figure 6.33, जो डायग्राम दिया है ये क्वेश्चन का पार्ट है। P Q and R S are two mirror. सबसे पहले देख लीजिए P Q and R S की बात कर रहा है, दो मिरर है, है ना। कौन कौन से, एक तो ये रहा पी क्यू और एक ये रहा आपका आर एस, ठीक है। P Q and R S दो मिरर है, पैरेलल टू ईच अदर, एक दूसरे के parallel. And incident ray A B कहाँ है, ये रे। पी क्यू मिरर के लिए ये इंसिडेंट रे हो गई, पी क्यू मिरर के लिए क्या हो गई आपकी इंसिडेंट रे हो गई ये वाली। आगे लिखा है an incident ray A B strike the mirror P Q at point B. P Q mirror पर एक ए बी रे है जो पॉइंट बी पर स्ट्राइक कर रही है, क्लियर, मतलब उससे टकराती है। The reflected ray move along the path B C. Reflected ray किस पाथ पर मूव कर रही है, बी सी पर, ये इस तरीके से, ठीक है, उससे टकरा। And strike the mirror R S, R S से टकराती है कौन से पॉइंट पर, पॉइंट सी पर, क्लियर इतना। आगे लिखा है and again reflect back along C D, और फिर जब आर एस से टकरा कर रिफ्लेक्ट होती है तो ये सी डी डायरेक्शन में जा रही है। प्रूव दैट कि A B is parallel to C D. अपने को प्रूव यह करना है कि भैया ये जो ए बी है, है ना, जो इंसिडेंस रे और यहाँ पर जो रिफ्लेक्टेड रे है, ये दोनों क्या है, पैरेलल है, क्लियर। ये अपने को प्रूव करना। देखिए बहुत अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से समझने वाली बात है इस क्वेश्चन में। सबसे पहले तो आपको इस क्वेश्चन को समझने के लिए मैं एक छोटा सा कंसेप्ट बताऊंगा जो आपने लास्ट क्लास में जो लाइट वाला चैप्टर फिजिक्स में पढ़ते हो, है ना, उसमें आपको ये सिखाया गया होगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। देखिए वहां क्या होता था, जब एक ये हो गया आपका स्ट्रेट लाइन, ठीक है, इस सरफेस पर जब एक इंसिडेंस रे पड़ती थी इस तरीके से, इसको क्या बोलते थे, जब ये यहाँ आती थी तो इसको बोलते थे अपन इंसिडेंट रो, इंसिडेंट या इंसिडेंस रे, रे मतलब किरण, क्लियर।
<clears throat> डियर स्टूडेंट्स, यहाँ से रिफ्लेक्ट होके ये इस तरीके से जाती थी, तो इसको अपन बोलते थे रिफ्लेक्टेड रे, है ना। टकराने के बाद जो रे जाती थी उसको क्या बोलते हैं, reflected ray. It's clear now. अब क्या करते थे डियर स्टूडेंट्स, <clears throat> जब ये दोनों रे आ जाती थी तो यहाँ पर एक अपन डालते थे परपेंडिकुलर सेंटर में। ये परपेंडिकुलर क्या करता था, इसको बाइसेक्ट करता था, मतलब बराबर इक्वल पार्ट में पार्ट करते थे। और इस रे को अपन परपेंडिकुलर या तो फिर नॉर्मल बोलते हैं, ठीक है, परपेंडिकुलर या नॉर्मल। एक बात समझने वाली थी वहाँ प्रकाश में कि जो इंसिडेंस रे और नॉर्मल के बीच का एंगल होता था उसको अपन बोलते थे इंसिडेंस एंगल और आई से डिनोट करते थे। जो नॉर्मल और रिफ्लेक्टेड रे के बीच का एंगल होता था वो होता था स्मॉल आर, जिसको अपन रिफ्लेक्टेड एंगल बोलते थे। <clears throat> क्लियर है ये कंसेप्ट, क्लियर है, है ना। ये अपन ने, आपने जो है लाइट वाले चैप्टर में पढ़ा होगा। डियर स्टूडेंट, सेम केस में यहाँ पर लेता हूँ, देखो यहाँ मैं क्या करता हूँ, एक सिंपल सा एक छोटा सा कंस्ट्रक्शन करता हूँ पहले ये वाला। यहाँ पर क्या करता हूँ मैं, इस बी पॉइंट से एक नॉर्मल डालता हूँ नीचे की तरफ, ठीक है। बी पॉइंट से नीचे की तरफ नॉर्मल डाला, जैसे मैंने यहाँ आपको डाल के बताया, और इस पॉइंट को दे दिया सपोज मैंने क्या, एम। डियर स्टूडेंट, यहाँ पर क्या होगा, इस एंगल को मैंने नाम दे दिया वन और इसको मैंने नाम दे दिया टू। क्लियर। अब मैंने आपको बताया कि यहाँ पर जो आई और आर हो, आई और आर होता था, है ना, आई और आर डियर स्टूडेंट इक्वल होता था। ये किसके कारण इक्वल होता था, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के कारण, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन, ठीक है। ये फिजिक्स का कंसेप्ट बता रहा हूं मैं आपको। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन के कारण ये दोनों क्या होते थे, इक्वल होते थे। तो यहाँ पर भी जो है इंसिडेंट के कारण बना एंगल वन और रिफ्लेक्टेड के कारण बना एंगल टू, ये दोनों आपस में इक्वल होंगे कि नहीं? रीजन क्या दोगे, that is law of reflection, law of reflection. या तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन से तो हो ही रहा है, या आप सिंपल बोल सकते हो कि नॉर्मल जो डाला उसने क्या करा, बाइसेक्ट करा, है ना। लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन आर करके लिख सकते हो कि नॉर्मल ने क्या करा, बाइसेक्ट करा।
है ना, बाइसेक्ट करा। बाइसेक्ट मतलब दो बराबर भाग में बांटा, इसलिए वन और टू दोनों क्या है, इक्वल है। क्लियर। अब ध्यान से देखना स्टूडेंट्स, सेम कंसेप्ट अब मैं यहाँ पर लगा रहा हूँ सी पॉइंट पर। यहाँ पर भी मैं क्या करता हूँ, सी पर एक नॉर्मल डालता हूँ, ठीक है। इसका नाम दे दो, इसका एम दे दिया, इसका दे दो एन। क्लियर। अब यहाँ पर इस केस में ये जो इसके लिए रिफ्लेक्टेड रे थी, इसके लिए क्या हो जाएगी, इंसिडेंस रे हो जाएगी, है ना। ये एंगल थर्ड दे दो और ये एंगल दे दो फोर्थ। <clears throat> ध्यान से समझना, इसके लिए इंसिडेंस रे हो जाएगी बीसी और रिफ्लेक्टेड रे हो जाएगी आपकी सीडी। अगेन रूल अप्लाई हो जाएगा कि भैया एंगल थ्री और एंगल फोर भी जो है इक्वल होगा, और वो किससे इक्वल होगा, that is law of reflection, है ना, लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन। इसके कारण जो है ये एंगल क्या हो जाएँगे, बराबर हो जाएगा। क्लियर। अब चूँकि क्वेश्चन में देखो पी क्यू किसके पैरेलल है, आर एस के, ये लिखा भी है, टू लाइन है जो कि एक दूसरे के क्या है, पैरेलल है, है ना। चूँकि क्वेश्चन में क्या दिया अपने को कि P Q is parallel to R S, एक चीज तो ये दी। दूसरी जो अपन ने कंस्ट्रक्शन के थ्रू देखा कि भैया ये जो बी एम है ये परपेंडिकुलर किस पर है, पी क्यू पर। डायग्राम में देखते जाइए, ये B M perpendicular P Q पे हो गया, वैसे ही ये C N perpendicular R S पे हो गया, है ना। सी एन जो है वो परपेंडिकुलर किस पे हो गया, आर एस पे। इतना क्लियर है, ठीक है। यदि C N perpendicular R S पे हो गया तो ध्यान से देखोगे तो जो बी एम है आपका और जो सी एन है वो उसको थोड़ा बी एम को यदि मैं एक्सटेंड करूँ यहाँ तक और एन को एक्सटेंड करूँ यहाँ तक, तो दोनों ही पी क्यू और आर एस पे क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे, है ना। परपेंडिकुलर है यदि तो ये दोनों आपस में पैरेलल होंगे कि नहीं। भैया यहाँ छो-, यहाँ समझ लो थोड़ा सा, इस तरीके से अगर ये जा रही है दोनों लाइनें, है ना, 90 डिग्री यहाँ जाके बना रही है, तो ये आपस में दोनों बराबर होगी कि नहीं, है ना। इसलिए बोल सकते हैं, सिंपल सी बात यहाँ लिखना, इसलिए जो बी एम है वो पैरेलल होगा सी एन के। जो अपन ने नॉर्मल डाले थे वो आपस में क्या हो जाएँगे, पैरेलल हो जाएँगे। डियर स्टूडेंट्स, ये अगर पैरेलल हो गए तो ये उनको जोड़ने वाली लाइन, ये बी सी जो है ये क्या कहलाएगी, ट्रांसवर्सल लाइन कहलाएगी। ये लाइन क्या कहलाएगी, ट्रांसवर्सल। तो यहाँ लिख लीजिए B C is transversal. Clear, BC is transversal. Now अब ध्यान से देखने वाली बात है, Angle 2 ये ऐसा गया, ऐसे आया, ऐसा आया, क्या बन रहा है डियर स्टूडेंट, जेड जैसी आकृति बन रही है, है ना। ये जो है अल्टरनेट इंटीरियर Angle बना रहे, दीस दीस दीस, मतलब Angle 2 और थर्ड, Angle 2 इक्वल होगा Angle 3 के। रीजन है इंटीरियर Angle, है ना, alternate, alternate interior angle, alternate interior angle, ठीक है डियर स्टूडेंट्स। ये अल्टरनेट इंटीरियर Angle, इसको इक्वेशन नंबर 1 नाम दे दिया मैंने। अब यदि Angle 2 3 के बराबर है तो यहाँ से देखिए जरा सबसे ऊपर भैया, यदि 2 3 के बराबर है तो 3 के बराबर तो 4 है, और 4 और 2 के बराबर कौन है, 1 है। इसका मतलब यहाँ से ये भी होगा कि Angle 1 Angle 4 के बराबर भी तो होगा, है ना। इसको भी इक्वेशन नंबर सेकंड दे दीजिए। क्लियर, इक्वेशन नंबर सेकंड आ गई। अब क्या करो, इक्वेशन फर्स्ट और थर्ड को ऐड कर दो, इक्वेशन फर्स्ट और थर्ड को ऐड कर दो। ये यहाँ पर कर रहा हूँ, इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड कर रहा हूँ मैं, इक्वेशन फर्स्ट एंड सेकंड कर रहा हूँ। देखिए क्या होगा, Angle 1 और 2 जुड़ जाएगा, 1 प्लस 2, इधर जुड़ जाएगा 3 प्लस 4, क्लियर, 3 प्लस 4। अब ध्यान से देखो स्टूडेंट, इसके आगे की स्टेप है जो नीचे लिखनी, 1 और 2 को देखो, 1 और 2 दोनों किस, दोनों सम किसका है, ए बी सी, या Angle ए बी सी के अंदर ही आ रहे हैं ना 1 और 2, तो इसको लिख सकता हूं मैं Angle ए बी सी, ठीक है, इक्वल टू Angle 3 और 4 को देखिए, वैसे ही Angle 3 और 4 किसके बराबर, बी सी डी, है ना, ये Angle बी सी डी के बराबर है।
ठीक है, अब अगर Angle ए बी सी और बी सी डी दोनों बराबर है, है ना, ये अल्टरनेट इंटीरियर Angle भी है। इसका मतलब यदि ये दोनों बराबर है, अल्टरनेट इंटीरियर Angle है, तो जो लाइन ए बी होगी वो किसके पैरेलल होगी, सी डी के पैरेलल होगी। ठीक है, तो एक सिंपल सी लाइन में यहाँ लिख देता हूँ, ध्यान रहे आपको, ये हटा रहा हूँ अभी। ठीक है, इसके आगे की यहाँ लिखेंगे, इसके आगे बट है ना, इसके नीचे लिखना आपको, these are the interior Angle, कौन से, अल्टरनेट, अल्टरनेट इंटीरियर Angle, ऐसी एक लाइन लिखना, अल्टरनेट इंटीरियर Angle, ठीक है, अल्टरनेट इंटीरियर Angle. इसलिए, इसलिए क्या बोलोगे कि भैया ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल है, ए बी जो है वो सी डी के पैरेलल, इससे ये प्रूफ हो जाता है। This clear my dear student. Question number 6 बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, पूछा गया क्वेश्चन है। ठीक है, इसको इस तरीके से अपने को बनाना है।